Hello lovely ladies, welcome to my channel आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि अगर pregnancy में शुगर हो जाती है यानि कि sugar के levels आपके blood में बढ़े वे मिलते हैं pregnancy के time पे तो इसका क्या आफर हो सकता है आपके baby पे और आपकी health पे तो चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के Pregnancy के दौरान अगर आपके blood में sugar के levels बढ़े हुए हैं तो इस condition को कहा जाता है gestational diabetes यानि कि pregnancy के दौरान diabetes होना पहले आप ठीक थी लेकिन आपकी pregnancy हुई और pregnancy के दौरान आपको diabetes हो गई तो ये बिमारी होती है क्या होता है कि आपके शरीर में जब आप pregnant होती है तो placenta नाम का एक structure बनता है और ये placenta आपकी बच्चेदानी से यानि की uterus से आपके baby को जोड के रखता है और आपकी body से oxygen और nutrition आपकी baby तक पहुँचाता है तो ये placenta होता है अब इसे placenta में से कुछ ऐसे hormones release होते हैं जिसकी वज़े से आपके blood में जो sugar का level होता है वो बढ़ने लगता है pregnancy के time पे अब अगर normal healthy condition है आपकी तो क्या होगा कि आपके pancreas में से भी insulin release होगी और ये insulin जो है वो बढ़ी हुई sugar के levels को control कर लेती है लेकिन अगर ऐसी condition किसी महिला में बन जाए कि उसमें क्या हो कि insulin जो है वो बढ़ी हुई जो sugar level है उसको control नहीं कर पा रही है इतनी मात्रा में नहीं release हो रही है या फिर release हो भी रही है तो भी आपकी body उसको use नहीं कर पा रही है दोनों ही conditions में क्या होगा कि आपके blood में sugar का level जो है वो बढ़ने लगेगा pregnancy की दौरान तो इसी को gestational diabetes कहते हैं अब इसमें आपकी body में कुछ लक्षन ऐसे दिखाई पड़ते हैं अगर आपका जो sugar level है वो बढ़ने लगता है आपके blood में तो आपकी body में ऐसे लक्षन आते हैं जैसे कि आपको बहुत ज़्यादा प्यास लगने लगती है कुछ जरुद से ज़्यादा ही प्यास लगने लग जाती है आपको बार बार यूरीन जाने का मन करता है, बार बार यूरीन पास करनी पड़ती है आपको शरीर में बहुत ज़्यादा थकान महसूस होने लग जाती है, नौजया होता है और इसके इलावा blurred vision हो सकता है आपका यानि कि आपको देखने में problem हो सकती है दुदला दिख सकता है तो ये एक symptom हो सकता है gestational diabetes का इसके इलावा बार-बार infection होने की tendency बढ़ जाती है जैसे कि बार-बार आपको vaginal infection हो रहा है या bladder का infection बार-बार हो जा रहा है या फिर skin का infection बार- करते हैं क्योंकि ये gestational diabetes में आमतर पर ये symptoms पाए जाते हैं अब इसकी diagnosis कैसे confirm होती है ये तो आपकी doctors जो है pregnancy में routine भी आपका sugar level check करते ही है तो उसमें अगर ये आपकी urine में sugar का level बढ़ावा मिल जाएगा और आपके blood में sugar का level बढ़ावा मिल जाएगा तो urine test और blood test के द्वार इसकी diagnosis जो है वो confirm हो जाती है कि आपको gestational diabetes है तो इसलिए proper regular check-ups doctor से करवाना pregnancy के दौरान जरूरी होता है ताकि इस तरीके की कोई condition अगर develop हो रही है तो वो detect हो जाए क्योंकि ऐसी conditions अगर diagnose हो जाती है time से तो proper इनका treatment लेके इन्हें manage किया जा सकता है जो कि आपके लिए भी औ अब हम बात कर लेते हैं कि अगर sugar control नहीं हो पाई तो इससे होता क्या है इससे risk क्या क्या होते है बीबी के लिए और आप के लिए तो सबसे पहले हम बच्चे की बात करेंगे कि बच्चे के उपर इसका क्या बुरा असर पड़ सकता है अगर pregnancy में शुगर बढ़ी भी है और उसे control नहीं किया गया तो अगर control कर लिया गया है manage कर लिया गया है तो आपके भी पूरे chances है एक healthy pregnancy के और एक healthy baby को जन्म देने के लेकिन अगर किसी महिला में undiagnosed रह जाए या पता ना चले कि शुगर बढ़ी हुई है और उसका proper तरीके से management नहीं हो पाए तो जो conditions हो सकती है उनके बारे में मैं आपको बता देती हैं सबसे पहले बच्चे की बात कर लें तो बच्चे में क्या हो सकता है कि इसमें अगर gestational diabetes है तो generally क्या होता है कि बच्चे का size काफी बढ़ा हो जाता है यानि कि और उसका weight भी काफी बढ़ जाता है normal से तो इसकी वज़े से अगर उस दूसरा बच्चे को birth injury होने के risk बहुत बढ़ जाते हैं यानि कि delivery की time पे उसे चोट लग सकती है तो इसलिए doctors अगर आपको सलाह देंगे ऐसी condition में अगर पहले ही पता चल गया तो कि आप normal delivery ना कराकर cesarean section की वहाँ पे जरूरत पढ़ती है तो इस तरीके से ये एक risk होता है बच्चे के लिए gestational diabetes में अब इसके अलावा क्या हो सकता है अगर gestational diabetes है तो एक तो miscarriage का chance भी बढ़ जाता है यानि कि miscarriage हो सकता है और दूसरा अगर आगे को pregnancy progress कर गई तो उस condition में early labor के chances थोड़े बढ़ जाते हैं यानि कि full term होने से पहले ही labor का start होना उसको early labor कहते हैं त तो ऐसे में बच्चे को कई बार जन्म के तुरंट बाद सांस लेने में दिक्कत हो सकती है जिसको की respiratory distress syndrome बोलते हैं तो इस तरीके सो उसको breathing difficulties हो सकती है इसके इलावा बच्चे को जो problem हो सकती है वो यह है कि जन्म के बाद उसमें hypoglycemia नाम की condition develop हो सकती है यानि कि उसकी blood में जो sugar levels होते हैं वो कम हो जाते हैं अब इसको manage करने के लिए doctors आप से कहेंगे कि आप बार बार बच्चे को feed कराईए थोड़ा जादा feed कराईए या फिर बच्चे को फिर intravenous glucose जो है वो चठाया जाएगा उससे फिर control होती है वो जो hypoglycemia की condition होती है तो इस तरीके से ये एक risk ह इसके इलावा जो दूसरी चीज हो सकती है वो यह होती है ऐसे बच्चे जिनको pregnancy की time पे जिनकी mother को gestational diabetes हो गई थी उनमें फिर obesity के देखा गया है कि आगे चलके chances बहुत जादा होते हैं यानि कि मुटापे की शिकायत हो सकती है इसके इलावा उनमे type 2 diabetes develop होने के भी chances बहुत बढ़ जाते हैं आगे चलके life में तो यह कुछ risks ऐसे हैं कि अगर आपका blood sugar level control नहीं हुआ pregnancy के time पे तो आपके बच्चे में यह problems हो सकती है अगर properly manage हो जाए और आपको medical treatment मिल जाए उस time पे सही time पे तो आप उसके लिए निश्चेंत रहिए उसमें इस तरीके की problem फिर आपक करी जा सकती है अब हम बात कर लेते कि आपी खुद की health पे इसका क्या आसर पड़ सकता है अगर शुगर बढ़ी हुई है तो तो क्या होता है एक condition होती है एक बीमारी होती है pregnancy का ही complication होता है यह जिसको preeclampsia कहते हैं यह बीमारी थोड़ी सी risky होती है क्योंकि इसमें जो आसे symptoms ऐसे हो सकते हैं जो कि आपके लिए और बच्चे के लिए दोनों के लिए थोड़े risky और dangerous साबिक हो सकते हैं तो इस तरीके से यह जो बीमारी है यह हो सकती है अगर sugar level properly manage नहीं किया जाए तो इसके इलावा आप में भी ऐसा होता है कि अगर आपकी पहली pregnancy में या एक pregnancy म अगर आपकी future कोई pregnancy होगी तो उसमें भी gestational diabetes होने के chances थोड़े बढ़ जाते हैं तो उसके लिए आपको थोड़ा cautious रहना पड़ेगा इसके इलावा आपकी जैसे जैसे उम्र बढ़ती है तो उसके बाद आपके अंदर type 2 diabetes develop होने के chances जादा होते हैं अगर आपको pregnancy में diabetes होई है तो यह chance थोड़ा जादा होता है कि आगे चलके life में आपको type 2 diabetes जो है वो develop हो जाएगी तो इस तरीके से यह कुछ risks होते हैं जो कि आपके साथ है और बच्चे के लिए हो सकते हैं अगर blood sugar level को control नहीं किया गया तो अगर proper आप treatment ले रही हैं आपका time से diagnosis बन गया है और properly manage कर लिया गया इसको तो फिर इसमें इन सब risks से आप बच सकती है और एक healthy pregnancy होगी आपकी और healthy baby को आप जनम दे सकती है तो इसलिए cautious रहना यहां पर बहुत जरूरी है और routine check-ups करवाना doctor से वो भी बहुत जरूरी है तो इस तरीके से अगर आप में थोड़े बहुत ऐसे symptoms मिलते ह जो कि मैंने आपको बताया कि gestational diabetes की और इशारा कर सकते हैं तो आप अपने doctor से जाके जरूर consult करिए वैसे जहां तक मुझे पता है सारे ही doctors जो है वो routine में sugar level आपका चेक कराती ही है pregnancy के time पे तो वहां कोई ऐसा issue नहीं होना चाहिए बस यह है कि आपको cautious रहना है और अगर sugar level बढ़ रहा है आपको pregnancy में तो आप अपने doctor से consult करके इसको manage कर सकती है वो आपको ऐसा treatment दे सकते हैं कि आपके blood sugar levels जो है वो manageable levels पे रहें आपको अगर कुछ भी पूछना है इस बारे में तो आप नीचे comment section में मेरे से पूछ सकती है और अगर आपको यह video useful लगा है कुछ काम क लगा है तो आप इस video को like कर सकती है और मेरे चानल को subscribe कर सकती है मैं अपने चानल पर pregnancy से related ही काफी videos बना चुकी हूं और upload भी करती रहती हूं इसके इलावा birth control या contraceptive method से related videos आपको मेरे चानल पर मिलेंगे इसके इलावा female infertility यानि कि जहां पर महिलाएं और couples जो हैं वो pregnant हो नहीं हो पा रहा है उनके लिए भी कई useful videos आपको मेरे चानल पर मिलेंगे तो आप चाहें तो चानल को visit करके देख सकती है अपने interest के मताबिक जो भी आप देखना चाहें मैं आपसे मिलूंगी अपने अगले वीडियो में तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए और ब झाल रखिए और चाहें में तो